हरे कृष्ण। ग्रंथराज भगवद गीता की जय। भगवद गीता यथारूप अध्याय दो श्लोक संख्या सोलह। इसमें, इस वीडियो में हम सोलह से लेके बीस श्लोकों तक अध्ययन करेंगे और ये आत्मा के ऊपर भगवान ने अर्जुन को सबसे पहले समझाना शुरू किया है, यानी कि अर्जुन के माध्यम से हमें सबसे पहले आत्मा को थोड़ा समझाना शुरू किया है। ज़्यादातर जो साइंस लैब्स बनी हैं वो बॉडी पर फोकस करती हैं। उसके बाद जो हमारा सूक्ष्म शरीर है जिसमें मन, बुद्धि और फॉल्स ईगो आते हैं, उस पर बहुत थोड़ा ही वर्क है साइंस में, है ना। मन के अगर विकार हों तो साइंस इतनी जल्दी ठीक नहीं कर पाती है, बॉडी को फिर भी मैनेज कर लेते हैं। तीन तरह के हमारे अंदर शरीर हैं। जो भौतिक शरीर है ना, स्थूल शरीर जिसमें पांच तत्व हैं, सब जानते हैं, उसको तो साइंस हैंडल कर लेता है, बट सूक्ष्म शरीर पर मन और बुद्धि को हैंडल करना थोड़ा मुश्किल पड़ता है। और मैं थोड़ा टॉपिक से हट के बोल रहा हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इस्कॉन के इतने मंदिर हैं और मंदिरों की क्या ज़रूरत है। अरे जब फिजिकल बॉडी को मेंटेन करने के लिए इतने सारे हॉस्पिटल्स हैं और, और नए हॉस्पिटल्स की ज़रूरत है, लोगों में बीमारियां बढ़ रही हैं तो फिजिकल हॉस्पिटल्स की ज़रूरत नहीं है। ऐसे मेंटल प्रॉब्लम्स, बुद्धि को लेके भ्रम, क्या सही क्या गलत, तो ये भी तो अपने आप में एक शरीर है। वो बात है, हम उसको मानते नहीं हैं, हमें बस ये बॉडी ही शरीर दिखती है, जबकि देखा जाए तो सूक्ष्म शरीर भी शरीर है, है ना। तो स्थूल शरीर पर ही हम फोकस करते हैं और सूक्ष्म शरीर में मन बुद्धि, जैसे मैंने कहा mind, intelligence and false ego, तो इसको मैनेज करने के लिए भी तो इस्कॉन टेम्पल्स टाइप टेम्पल्स चाहिए जहां पर अ, समझाया जा सके कि किस तरह से इस मन को कंट्रोल किया जाए, बुद्धि को सही दिशा में लगाया जाए। ये भी तो बहुत ज़रूरी है। आज आपने सोचिए कि एक बच्चा है, उसको बहुत अच्छे से पढ़ा दिया, लिखा दिया, बट उसकी बुद्धि भ्रमित है। बहुत बच्चे हैं जो ड्रग्स ले रहे हैं और गलत रास्तों पर चल रहे हैं, because they don't know what is right what is wrong. फिर उसमें हॉस्पिटल क्या करेगा? बहुत सारे लोग हमें एडवाइस करते हैं कि इस्कॉन को टेम्पल्स बनाने की जगह हॉस्पिटल्स बनाने चाहिए। हॉस्पिटल तो फिर बने ही हुए हैं और बना ही रहे हैं लोग, ठीक है, बॉडी भी जरूरी है, अगर बॉडी नहीं होगी तो बाकी काम कैसे चलेगा, लेकिन सूक्ष्म शरीर भी जरूरी है। और इसके बाद आता है आध्यात्मिक शरीर, उसके बारे में तो साइंस को एबीसीडी भी नहीं मालूम है। आत्मा, उस टॉपिक के ऊपर ये बुक है भगवद गीता, है ना। इसमें सच्चित आनंद, आत्मा के भी तीन हिस्से हैं, जैसे सूक्ष्म शरीर के तीन हिस्से हैं, माइंड, इंटेलिजेंस, फॉल्स ईगो, है ना। ग्रॉस बॉडी, स्थूल शरीर के पांच हिस्से हैं, वो सबको पता है। तो आत्मा के भी तीन हिस्से होते हैं, सच्चित और आनंद, फिर कभी चर्चा करेंगे। तो उसके बारे में भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को सबसे पहले समझाना शुरू किया। अ, मैं एक लाइन में आपके साथ इसको डिस्कस करूंगा, आप थोड़ा सा इस पर विचार कीजिएगा जो मैं अब बता रहा हूं आपको, तो शायद इसको आपको, खासकर जो नए हैं भगवद गीता जिन्होंने नई पहली बार पढ़नी शुरू की है, तो इस पर थोड़ा विचार कीजिएगा, ये आत्मा को समझने में थोड़ी हेल्प करेगी।
और वो है कि जैसे अगर माना सपोज मेरे हाथ में मेरा मोबाइल हो तो मैं क्या बोलूँगा, ये मेरा मोबाइल है, ऐसे बोलूँगा ना। I repeat, अगर मेरे हाथ में मेरा मोबाइल फोन हो तो मैं बोलूँगा ये मेरा मोबाइल है। और कोई मेरे को मोबाइल ही समझ ले तो मैं कहूँगा नहीं सर ये मेरा मोबाइल है, मैं मोबाइल नहीं हूँ। ऐसे ही ये मेरा हाथ है, मैं हाथ नहीं हूँ, है ना। ये मेरी आंखें हैं, ऐसे कुछ भी, ये मेरे दांत हैं, ये मेरा सिर है, ये मेरा पेट है, ये मेरे पाँव हैं, बट मैं पाँव नहीं हूँ। यानी मैं मोबाइल से कुछ थिंग समथिंग डिफरेंट हूँ, है ना। मोबाइल मेरा मोबाइल है, ऐसे ये मेरा हाथ है, बट मैं हाथ नहीं हूँ। तो सवाल ये कि फिर मैं कौन हूँ? मैं बोलूंगा नहीं मेरा हाथ है, ये मेरा मोबाइल है, ये मेरा हाथ है, तो फिर मैं कौन? तो मैं हूं आत्मा। ज्यादा नहीं बोलूंगा इस पे, इसको थोड़ा सा सोचिएगा और फिर अगर आप चर्चा करना चाहें तो बेशक आप सबके पास मेरा नंबर है, आप चर्चा कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको रियलाइज करना होगा। अभी पीछे कोरोना काल में बहुत लोगों से बात होती थी और मृत्यु का भय लगता था हमारे परिवारजनों को भी, और सही भी एडवाइस करते थे। मैं ये नहीं कह रहा कि गलत एडवाइस करते थे, वो मुझे एडवाइस करते थे बाहर मत जाओ मृत्यु हो जाएगी। तो मैं गया भी नहीं, मैं उसको जस्टिफाई भी नहीं कर रहा हूँ, बट मैं एक पॉइंट अपने मन में सोचता था और एक आध लोगों से थोड़ी चर्चा करने की कोशिश भी की कि आज तक किसी की मृत्यु नहीं हुई तो मेरी कैसे हो जाएगी। पॉइंट है ये भी सोचने का कि आज तक किसी की मृत्यु नहीं हुई तो मेरी मृत्यु कैसे हो जाएगी। शरीर मरता है, आत्मा तो मरती नहीं, और मैं तो एक आत्मा हूं। ठीक है, शरीर छोड़ना पड़ सकता है और उसको छोड़ना एडवाइजेबल भी नहीं है। भगवान ने शरीर दिया है भक्ति के लिए, भगवान ने शरीर दिया है परोपकार के लिए, भगवान ने शरीर दिया है कृष्ण को समझने के लिए, गीता को समझने के लिए, दूसरों को समझाने के लिए। तो उस हिसाब से शरीर छोड़ देना भी कोई उत्तम विचार नहीं है। उसका जो भी चीज़ भगवान ने दी है उसका प्रॉपर इस्तेमाल अगर हम कर रहे हैं तो फिर उसको, उसको व्यर्थ नहीं समझ सकते हैं। और स्वस्थ शरीर भक्ति के लिए, गीता अध्ययन के लिए जरूरी है। तो ये सारे पॉइंट है। But the thing is that कि हमें डरने की जरूरत नहीं होती, because आज तक किसी की डेथ नहीं हुई, दुनिया में कोई नहीं मरा आज तक, कोई मरता ही नहीं एक्चुअली, कोई भी नहीं मरता, सिर्फ शरीर छोड़ना पड़ जाता आत्मा को। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम आज के जो श्लोक थे उन पे अब चर्चा करते हैं। थोड़ा सा मैंने इंट्रोडक्शन देने की कोशिश की, मुझे ज्ञान नहीं है ज़्यादा। मैं हमेशा से इस बात को बोलता हूँ, अगर आप रियली भगवत गीता भागवतम समझना चाहते हैं तो इस्कॉन मंदिर में जाएं, वहाँ शुद्ध भक्तों से सुनें। तो मेरा ये प्रयास है जो मैं रिकॉर्डिंग करता हूँ, ये तो सिर्फ आपको इंस्पायर करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग इस्कॉन ज्वाइन करें और सीरियसली इस सब्जेक्ट को, the science of soul, the science of life, life after death, ये जो सब्जेक्ट्स हैं इनको समझने के लिए आप इस्कॉन ज्वाइन करें।
चलिए सोलहवां श्लोक लेते हैं। न सते विद्यते भाव न अभाव विद्यते सत, उभयोपि दृष्ट अंत तु अन्यो तत्वदर्श भी। तत्वदर्शियों ने, एक्सपर्ट लोगों ने, जिन्होंने समझा है अध्यात्म को, तत्वदर्शी सत्य को जानते हैं, भगवान को समझते हैं, जीव को समझते हैं, तत्वदर्शियों ने निष्कर्ष निकाला है, कंक्लूड, समझ लिया उन्होंने बात को। उसके बाद जैसे कोई, हम जैसे साइंटिस्ट में बहुत बिलीव करते हैं, तो साइंटिस्ट ने अगर कोई बात कह दी, अरे भैया आप तो अल्टीमेट हो गया, तो तत्वदर्शियों ने यह निष्कर्ष निकाला है कि इस असत यानी भौतिक शरीर का तो कोई चिर स्थायित्व नहीं है। चिर मतलब ये परमानेंट नहीं है, कभी भी खत्म हो जाए, किंतु जो सत आत्मा, आत्मा सत्य है, वो अपरिवर्तित रहता है, उसको कुछ नहीं बिगड़ता। उन्होंने इन दोनों की प्रकृति के अध्ययन द्वारा यह निष्कर्ष निकाला, यानी जो एक्सपर्ट लोग हैं उन्होंने बाकायदा प्रॉपर स्टडी की एंड then they concluded it. सत्रहवां श्लोक, अविनाशी तु तत्विद्धि येन सर्वम् इदं ततं विनाशम् अवयस्य अस्य न कश्चित् कर्तुम् अर्हति। जो सारे शरीर में व्याप्त है, नेचुरली हमारी जो कॉन्शियसनेस है, है ना, इतने बेहोश हो गया तो आत्मा है हमारे अंदर, तो जो तभी तो कहते हैं ना चला गया, कहाँ चला गया, बॉडी तो वहीं पड़ी होती, फिर चला कौन गया? Actually the real person has gone. इसीलिए कभी कभी हम सही बोलते भी हैं लेकिन शायद हम सही सोचते नहीं हैं, इसलिए टॉपिक को कनेक्ट नहीं कर पाते। जब किसी की डेथ हो जाती है तो हम कहते हैं वो चला गया, कहाँ चला गया, बॉडी तो वहीं पड़ी है। तो जो सारे शरीर में व्याप्त है उसे ही तुम अविनाशी, उसका कभी विनाश नहीं होता, मतलब वो फिनिश नहीं होती। तो जो सारे शरीर में व्याप्त है उसे तुम अविनाशी समझो, उस अव्यय आत्मा को नष्ट करने में कोई समर्थ नहीं है। ये भगवान क्यों समझा रहे हैं अर्जुन को कि is thinking that is going to kill Bhishma Pitamah, is going to kill Guru Dronacharya, जबकि भगवान अर्जुन को शुरू में ये बात समझा रहे हैं कि <coughs> बेसिकली वो तो एक आत्मा है, शरीर तुम अगर गोली, मतलब गोली तो आज के जमाने में चलती है, उस जमाने में तीर चलाओगे और अगर उनको वो शरीर छोड़ना पड़ा तो शरीर छोड़ देंगे, ठीक है, उनको नया शरीर मिल जाएगा। But as such you can't kill Bhishma Pitamah और Dronacharya because they are a soul. तो उस अव्यय आत्मा को नष्ट करने में कोई भी समर्थ नहीं है। यू, तुम कितने भी पावरफुल हो लेकिन आत्मा को थोड़ी मार दोगे, है ना। देखिएगा प्रभुपाद जी ने कितना डिटेल में समझाया हुआ है, है ना। मेरे को इतना ज्ञान नहीं है कि मैं इनको पूरे एक एक शब्द को बहुत डिटेल में समझाऊं, है ना। आप लोग इसमें प्रयास करें, मिलके हम इसको प्रयास करें तो भगवत गीता को और गहराई से समझ सकते हैं। अठारहवां श्लोक, अंतवत इम देहा नित्यस्य उक्ता शरीरिण अनाशिन अप्रमेयस्य तस्मात् युद्धस्व भारत। भगवान फिर कह रहे हैं, अरे होता ना छोड़ यार तू अपने, होता ना जैसे हम पढ़ाई कर या छोड़ तुम अपना काम करो, उसी तरह से उसका काम क्या था, he was a warrior, तो उसको तो युद्ध करना था, इसलिए भगवान कह रहे हैं भरतवंशी युद्ध करो, छोड़ो ये सब बातें।
अविनाशी, अप्रमेय, इस आत्मा को कोई प्रमेय मापना नापा नहीं जा सकता, अविनाशी, अप्रमेय, शाश्वत जीव, शाश्वत मींस इटर्नल, परमानेंट, एवरलास्टिंग, हमेशा से था, हमेशा से है, हमेशा ही रहेगा। अविनाशी, अप्रमेय तथा शाश्वत जीव के भौतिक शरीर का अंत अवश्यम भावी है। बहुत सारे साइंटिस्ट कोशिश कर रहे हैं अमर होने की या लाइफ को प्रोलॉन्ग करने की, इम्पॉसिबल। इस भौतिक शरीर का अंत भगवान कह रहे हैं अवश्यम भावी है। ये शरीर आत्मा को छोड़ना ही पड़ता है, फिर दूसरा मिलता है, या तो आध्यात्मिक शरीर मिलता है, भौतिक शरीर मिलता है कर्मों के अनुसार, लेकिन फिलहाल हर शरीर को एक बार तो छोड़ना ही पड़ता है। हाँ, आध्यात्मिक शरीर परमानेंट है। अब आगे बढ़ते हैं उन्नीसवें श्लोक पे। यनये य एनं वेत्ति हन्तारं य च एनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानित न अयं हन्ति न हन्यते। जो इस जीवात्मा को मारने वाला समझता है और जो इसे मरा हुआ समझता है, वही टॉपिक भगवान डिटेल में समझा रहे हैं। दोनों ही अज्ञानी हैं। एक्चुअली वही बात है, सिंपल सी बात है, अज्ञानी दोनों कैसे हो गए? Because both are connecting it with the body. तभी तो वो सोच रहे हैं कि मैंने इसको मार दिया और वो मर गया, you know. And please don't, किसी को भी मार के ये मत बोलो भाई तेरे को तो मारा नहीं मैंने, तू तो मर नहीं सकता, तेरे सिर्फ शरीर को मारा है, गीता में लिखा है, तो पुलिस पकड़ लेगी आपको। लॉ ऑफ लैंड भी एप्लीकेबल है, ये समझने के लिए है टॉपिक्स। तो जो इस जीवात्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसे मरा हुआ समझता है, दोनों अज्ञानी, क्योंकि आत्मा ना तो मारता है ना मारा जाता है। उसी टॉपिक को भगवान डिटेल में बोल रहे हैं। न जायते म्रियते व कदाचित न अयं भूत्वा भविता वा न भूय अजय नित्य शाश्वत अय पुराण न हन्यते हन्यमाने शरीरे। आत्मा के लिए किसी भी काल में न तो जन्म है न मृत्यु, क्योंकि आत्मा तो हमेशा से है ना। वह न तो कभी जन्मा है, न जन्म लेता है, न जन्म लेगा। अब देखा जाए तो हम जो अपना बर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं या किसी की भी डेथ डे, वो टेक्निकली वो सिर्फ बॉडी से कनेक्टेड है। हमारी बात करें तो मेरा तो बर्थ कभी हुआ ही नहीं, that was the appearance only. वो आत्मा अपीयर हुई एक बॉडी लेके इस शरीर में एक पर्टिकुलर डे पे और डिसअपियर हो जाएगी एक पर्टिकुलर डे पे। एज सच उस व्यक्ति का वो बर्थडे नहीं है, उसके शरीर का बर्थडे है। टेक्निकल हो जाता है। अगर हम बोले, फिर बोलेंगे फिर अब भगवान का जन्म क्यों, तो भगवान दिव्य है, फिर बोले अच्छा गुरु का क्यों करते हो, तो वो एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल वर्जन हो जाता है कि गुरु अपीयर हुए तो ये भी तो खुशी की बात है ना। गुरु का बर्थडे नहीं है ठीक है, लेकिन गुरु का अपीयरेंस डे होता है इसलिए माने, है ना, क्योंकि गुरु उस दिन यानी वो आत्मा, गुरु की महान आत्मा हम सबके उद्धार के लिए शरीर लेके प्रकट हुई, अपीयरेंस डे बोलते हैं इसलिए। सो न जन्म लेता है न जन्म लेगा, वह अजन्मा नित्य शाश्वत पुरातन, ये शब्द है अजन्मा जिसका जन्म ना हो, नित्य हमेशा से, शाश्वत भी वही शब्द है मोर लेस, पुरातन, पुरातन वैसे सबसे प्राचीन, एक्चुअली जब ये क्रिएशन हुई तभी से हमें, अब कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं ना, ज्यादातर बच्चे बारह साल में बारह साल पढ़ के निकल जाते हैं स्कूल से, है ना। लेकिन पुराने जमाने में ऐसा होता था कि कुछ होते थे नालायक जो फेल होते रहते थे, तो उनको स्कूल पार करने में बारह साल से बहुत ज्यादा लगते थे, है ना। ऐसे अभी भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे आईएएस की पढ़ाई होती है, कुछ ऐसे एग्जाम्स होते हैं जिसमें बहुत बच्चे फेल होते रहते हैं, कुछ तो एक साल में ही पढ़ जाते हैं और कुछ फेल होते रहते होते रहते हैं। तो हम भी उन्हीं टाइप में, मैं भी उसी में से ही हूँ। बातें तो मैं बड़ी अच्छी अच्छी कर रहा हूँ, लेकिन चलो मेरे पे कृपा है भगवान की कि गीता पढ़ रहा हूँ, थोड़ा प्रयास कर रहा हूँ। अदरवाइज मैं भी तो उन नालायकों में से एक हूँ जो लगे हुए हैं इतने सालों से, प्राचीन पुरातन सबसे पुराने, जब ये क्रिएशन आई तब से हम हैं। अभी भी मन नहीं भरा हमारा, नहीं पैसे कमा लूं, पत्नी बच्चे घर, अभी मन नहीं भरा हमारा। वो हम हजारों करोड़ों जन्मों से कर रहे हैं ये सब काम, कभी शेर बन के, कभी चिड़िया बन के, कभी चींटी बन के, परिवार ही पाल रहे हैं, उसी में खुश हैं, जाना नहीं चाहते यहाँ से हम, है ना। तो अजन्मा नित्य शाश्वत पुरातन शरीर के माने जाने पर भी वह मारा नहीं जाता। <laughs> शरीर तो छोड़ना पड़ जाता है, लेकिन वह खुद कभी नहीं मरता। याद रखिएगा, जब तक भौतिक शरीर है तब तक सूक्ष्म शरीर भी रहता है, है ना। जो मन है, मन हमारा, mind, that is a reservoir of unfulfilled desires. यानी रिजर्वॉयर का मतलब एक भंडार है, बहुत बड़ा एक स्टोर हाउस है, किसका? अनफुलफिल्ड डिजायर, जो हमारी इच्छाएं हैं वो हमें अगला शरीर दिलवाती है। तो जब तक हम इससे बाहर नहीं आएंगे, इतना आसान नहीं है ये, लेकिन इतना मुश्किल भी नहीं है। अगर हम गुरु की शरण लें, भगवान को समझने का प्रयास करें, मेनली तो बस गुरु की शरण लें, तो वो बताएंगे कि भगवान कौन है और फिर हम आगे निकलने का प्रयास कर सकते हैं। ठीक है ना। चलिए चर्चा जारी रखते हैं। हरे कृष्ण।